बुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज थार्ड लेंग्विज के क्लास में हम लोग पहला चैप्टर शोत्ती शोना पणिने ठीक है शोत्ती शोना शोत्ती शोना वर्ड का मिधीन है दालियल बोल्ड तो कहानी क्या है एक छीलो बुरो चाशी तार भाड़ी पोठीर पोशो मतलाग एक चाशी था उसका बहुत बिमार था बाजबार आशा नहीं बोलने चली मतलाग उसका बजने का कोही उमिद नहीं था चाशीर मोने शांती नहीं उसका मन में शांती नहीं था तार एक मात्र छेले भाड़ी अलोष तार मोरार आगे चाशी तार छेले के का छे देके बोल्लो बाबा आमार तो दिन पुरी एसे चे जावाशो मोई तुमा के आक्तार जोरकारी कथा बोले जाए उसका मन में हर टाइम बहुत चिंता था वो मनने का टाइम पे अपने बेटे को बुलाया और बुला बाबा मेरा तो दिन खतम होने वाला है तुमको एक जरूरी बात बताना चाथे चाशी छेले तो भारी अलोष किन तुम तार टाका पईशा लोग शोलुआना चाशी का जो लरका था ओ बहुत आलसी था लेकिन उसको पैसे का बहुत लालेस था तार धारोना तार बाबा अनिक शोनादाना लुकी रेखे छे शे ताई बाबा के बोललो तोमार लुकोनों शोना तुमी को थाई रेखे छो बोले काले नातो उसका मन में चिल्था था जिए उसका पापा सारा सोना कहीं जामीन में या कहीं छुपा के रखता है तो इसने अपने पापा से पुछा तुम अपना सारा सोना कहां पर छुपा के रखते हो बाबा धुर्बल हाग तुले छेले के काछे देखे दाक लेल बोल लेल ताई तो तुमा के देखे बहुत वीक था बतलब धुर्बल था और उसने अपने बेटे को फास बुला दे बुला के बोला इसीलिए तुमको हम बुलाया थे भालो कोरे सुनो एई जे आमा देर चाशे जोनी देख छो एई नीचे पोता आछे औरेक सोना तुमी घुरे देखो कथा कोटी शेश कोरे चाशी चीरोदिने मोंते चोग भुज़ो चाशी ने बोला हम लोग का जो जमीन है उसका नीचे बहुत सारा सोना छुपा हुआ है थेले तो आर तवार स्वाईना शोना लोबे ताक चोग दूता चक चक कोटी लागे उसका फार्मार का मतल्य चासी का लड़का का आग सोने के लालच पे जलमलाने लगा छेले का बोके देखे शौक कथा बोल्लो लड़का अपना बहु को बुलाया मतलब अपना पत्नी को पापा ने तो बताया है जमीन के नीचे सारा सोना है लेकिन काहा है ये तो बताया नी छेलेर बहुच छिलो अतुंत बुद्धी मोतने शेता सामी के बोलो बाबा जा बोले गया छे ता मिध्धे बोले जाने उसका पत्नी बहुत मतलद चालाग थी और उसने बताया पापाने जब बोला है तो कही ना कही सोना जरूर छुपा हुआ होगा तुमी पुरो चाशे जोमीटार पुरे दाखो आग पुरा जमीन खोर के देखिए बाबार कथार मिश्चोई शोट्चु हब पापा का बार जरूर सही होगा छेलें तो अलोश शे मोटेई काजकोत्ते चाइना ताय अतोबर्व चाशी जोमीटार खुर्ते हवे भेवे शे हतार शोट्चु पुर्व लेकिन चाशी का लर्का बहुत आलसी था उतना बड़ा जमीन खोर्णे का बाद सोचते ही उसको मतलब उसको हतास चोके बैड़ गया किन्तो शोना लोभो तार कॉर्णा लेकिन सोने का लालाज भी नहीं छोड़ पा रहा था छेलेर वो शामीर मोनेर पथा बुस्ते पालो ताय शे बोल लो अतोबर्व चाशी जोमीटार तुमी जोदी एका कुर्ते ना पारो ताहले मोजूल लागिये जो भी खोड़ा पत्नी ने अपना पती का मन का बात समझ लिया उसने अपना पती को बताया अगर आप पुरा जमीन खोड नहीं पा रहे तो आदमी लगाई आदमी लगा के पुड़ा जमीन खोड़िये। अप्तोगुलों शोना जोदी आमरा पेए जाए ताहले आमादेर आर अभग थाग देगा। उतना सारा सोना अगर हम लोग को मिल जाएगा तो हम लोग का पैसे का अभग नहीं रहेगा। छेले तार बोए पथा शुले दुजुन मोजूट देगे जोमी खोड़ते लागी दिया। आ नीजे आईश कोरे बोशे देगे। लड़का अपना पत्नी का बाद सुनते ही दो बज़दूर को जोमी खोड़ले के दिये लगा दिया। और खुद आराम से बैठा रहा। एई देखे बहु बोलो ओधे रुपो छेरे दिये निस्चीन ते बोशे ठेकोना तूनीयों कोदाली निये मठे जाओ। पत्नी ने इस सब देखके अकने पत्ती को बोला जे आप भी मन बैठा रहे हैं। आप भी जमीन पे जाएं। ता ना गोले ओड़ा जोगी शोना पे जाए ताहोले ओधे शोड़िये खेलते कोतर फोल। अगर आप उहाँ पर नहीं जाएंगे तो अगर मज़दूर लोग को सोना मिल जाएगा तो उन सब सोना उलोग आपने ले ले लेगा। छेले भाब लोग बहुत तो ठीकी को अथार बोले छे शोट्ती तो ओधे विश्याष करा जाए ना। इसका बाद लेटे को समझ में आया जो पत्नी ने बाद तो सही बोला है। उन लोग को तो विश्वास नहीं किया जा सकता है। और जोदी शोनाटा पे जाए ताहर शौक्चेश्टा बिथा होए जाए। अगर उन लोग को सोना मिल गया तो हम लोग का सारा जो परिस्रम है सब बैठ हो जाएगा। तार चाहिते बढ़ू माठे जाए। इससे अच्छा हम खुद जमीन पे जाए। काज कोड़ते कोड़ते ओधे रुखो नौजोर राखा सुभी रखा पे। काम करते करते मज़दूर के उपर नजर रखना आसान होगा। शकालते के सुन्दे पोजन तो गोटा जोवीटा खोड़ा खुड़ी कोड़ो कोथाओ एको टुपु शोना पावा गयलो ना। सुभे से साम तक पुड़ा जमीन खोड़ डाला लेकिन कहीं भी सुना नहीं मिला। रागे गोरगोर कोट्य कोट्य चासी छेले बाईती फिरे एशे। तार बहु के बोल्लो बाबा शुदु-शुदु आमाके बोका बाईये जे। लड़का गुस्सा होके घर में आके अपनी पत्नी को बताया। पापा ने जूट मुढ हमको बुद्धु बनाया। बहु माथा ने बोल्लो। जुमीटा जोखन चौशा होये गालो तोखन बीज बुनी देखोना। पत्नी ने पत्नी को बताया। अगर फूरा जमीन ठोरी डाला है तो उसमें बीज उगा के देखिये। उसमें फसल होता ही कि निए। शुन्दे पोजुन्तों शेई बीज आक वाएक तिन बादेई बौर्षा नामनो। उसका दो-तिन दिन बाद बारिस होने लगा। चाशी छेले हाट थेकी सक्ची शेरा धाने बीज की निया होलो। चाशी का लड़का हाट से सक्षे अच्छा बीज खरिक की लिखे आया। शुकाल थेके शुन्दे पोजुन्तों शेई बीज भूनलो जुमिते। शुबे से साम्तक उस जमीन पे उस चाशी बीज लगाया। तारपत्य के रोज सकले उठे माठे गिए खोशोले देखभाल कराते लागलो। उसका बाद डेली जमीन पे जाके शुबे से साम्तक उड़ा देखभाल करता था। शारा मात देख्ते देख्ते शोबुच चारा गाचे भुड़े गाल। देख्ती देख्ते पुरा जमिन पे छोटा छोटा चारा गाल से पुरा जमिन भर गया। तारखोत्तिके शुडू होलों खेते शारा दिन काच कड़ा। इसका बाद से उर लड़का मचासी का लड़का सुभे साम जमिनिक पे काम करने लगा छेलेर बोहु तार्जुनों खाबार निये माठे जाय आज शोबुज खेते देखे तार्मोन भोड़े उठी लड़के का पत्यी मतलत चाशी का लड़के का पत्यी अपनी पती के लिए खाना लेकर माठ में जाती थी और उसका मन भर जाता था पुरा फसल देखके उसका मन भर जाता था माटमहडा पाका धाली रासी राशी देखे मोने हो शोत्ती भुजी शोनाई गोड़ेग आचे खेर पुड़ा जमीन पे जो फसल उगा था उसको देख के लगरा था जे सारा जमीन विपपे सचमुझ का सोना उबला हुआ है छेरे आबार एबार गुस्ते पारे कैनों तार बाबा ताके देखे बोले गया छे जे खेते शोना होता आचे इसका बार लड़के को समझ में आया जो उसका पापानी क्यों बोला था जे जमीन के नीचे सोना है बाबार पथा मुने होते जोग दुटो जोले घोरे उठेता पापा का बाद मन में आते उसका आप घर आया तादे जोमी ते जे एतो भालो फोशोल खोले शे एक उठों जान लो उनलोग का जमीन पे इतना अच्छा जो फसल होता है उसको पहली बार पता चला देखते देखते फसल काटा शुमूल होये एलों इसका बाद फसल काटनी का टायन आगया आतो फसल फोलनो जे लोग लागिये वह फसल काटा क्यों थे एतना सारा फसल होआ आदमी लगा के फसल काटना पड़ा रोजकारे टाका तुले दिये पासोर हाटे बेचे उचुट टाका रोजकार भोलो जो फसल जमी से काटा गया था उसको हाट में बीच के बहुत सरप ऐसा मिला एही तार कोथों रोजकार एही था उसका पहला रोजगार से दोड़े बाड फादे ठखाये निहीं चासी का लल्का अपना पत्नी के हाथ में सारा पैसा देखे बताया कि पापाने हम लोग को धगा नेंए तीर शोति बोले छिलेन एबं खाटी सोना श्वन्थां दीगा जी उसने सही बोला था जे खाटी सोना हम लोग कम जमीन के नीची है और सची ब अगर हम लोग अच्छी तरह से परिश्रम करें तो उसका फल मीठा होता है अब वाइड मीनिक हम लोग मात करेंगे दूर्बल अलोश चार्प चार्पक्टों अजूर्पक्टों कुदाल बश्शा ब्रिधा बीच नीचे देखो वर्ड मिलिंग है दौरकारी मतलब प्रोयजोनिया अलोष मतलब कुरे लेजी सोलो आना मतलब कुरा पुरोटाई बुद्धि मती चाला आलसेमी पुरिली गोरी मोशी अनिच्छा गजगज बिरोपुटी प्रकार्ष करा शुए बोशे मने कोनो काज ना कोरे मोजूर मने जारा कोईशर बिनी मये काज करे कौपाल भागपो सोनार ताल सोनार गोरी ये बालानो बोलाकर बॉल बिठा मतलब बिफ़ल मोरिया खेपे उठे बिगे जोमी माँ मतलब जमीन के माँ मेजर्मेंट मिछी मिछी माने मिठ्थे बिठ्थे गर्भो माने अहुंकार खेत माने चाशे, जोमी, खाट माने जिनिश पत्रों ब्याचाकेना जाएगा धारोना मतलब बोद, पोरिश्रव मतलब खाटोनी, पुरोषकार, उपोहार, चोग बुजले, माडा ग्याले, स्राद्दो शान्ती, मीतेद, आक्ता शान्ती कामोने उनुष्का मतलब बनने का बाद जो क्याक प्रयाम किया जाता है उसको साद्धो शान्ती बोतो, आज का हम लोग का चैप्टर यहां पर कंप्लीट होगा, पूरा चैप्टर मैंने एक्स्प्लेंग किया, उस्ता बाद वाड मेनिंग भी तुम लोग को बता दिया, नेक्स्ट क्लास में हम को सिल आंस